किसी गाउं में एक भुड़ा व्यक्ती अपने बेटे और बहू के साथ रहता था, परिवार सुखी संपन था, किसी तरह की कोई परिशानी नहीं थी, भुड़ा बाप जो किसी समय अच्छा खासा नोजवान था, आज भुड़ा पे से हार गया था, चलते समय लड़ खडाता था, अब तो लाठी की जरूरत पढ़ने लगी थी, चहरा जुर्यों से भढ़ चुका था, बस अपना जीवन किसी तरह व्यतित कर रहा था, घर में एक चीज अच्छी थी, कि शाम को खाना खाते समय पूरा परिवार एक साथ टेबल पर बैठ कर खाना खाता था, एक दिन में बहु और बेटा भी खाना खाने लगे, बुढ़े हाथ जैसे ही थाली उठाने को हुए, थाली हाथ से छिटक गई, और थोड़ी दाल टेबल पे गिर गई, बहु बेटे ने घरना द्रश्टी से पिता की ओर देखा, और फिर से अपना खाना खाने में लग गए, कितनी गंदेत रह से खाना खाते हैं, मन करता है इनकी थाली किसी अलग कोने में लगवा दूँ, बेटे ने भी ऐसे सिरह लाया, जैसे पतनी की बात से सहमत हो, नन्ना पोता यह सब मासूमियत से देख रहा था, अगले दिन पिता की थाली उच टेबल से हटा कर एक कोने में लगवा दी गई, पिता की डबडबाती आँखे सब कुछ देखते हुए भी, कुछ बोल नहीं पा रही थी, बूढ़ा पिता रोज की तरहे खाना खाने लगा, खाना कभी इधर गिरता, कभी उधर, छोटा बच्चा अपना खाना चोड़कर लगातार अपने दादा की तर मा, मैं सीख रहा हूँ कि वरद्धों के साथ कैसा वहवार करना चाहिए, जब मैं बड़ा हो जाओंगा और आप लोग बुढ़े हो जाओगे, तो मैं भी आपको इसी तरह कोने में खाना किलाया करूँगा, बच्चे के मूँ से ऐसा सुनते ही, बेटे और भहुत दोनों का पुठे, शायद बच्चे की बात उनके मन में बैठ गई थी, क्योंकि बच्चे ने मासूमियत के साथ एक बहुत बड़ा सबक दोनों को दिया था, बेटे ने जल्दी से हागे बढ़कर पिता को उठाया, और वापस टेबल पे खाने के लिए बैठाया, और बहु भी कर पानी का गिलास लेकर आई, कि पिता जी को कोई तकलीप न हो, दोस्तो, मा बाप इस दुनिया की सबसे बड़ी पूझी है, आप समाज में कितनी भी इज़्जत कमा ले, या कितना भी धनी खठा कर ले, लेकिन मा बाप से बड़ा धन, इस दुनिया में कोई नहीं है, दो